ये दस लोगों का काम नहीं है।
तेरी पगार कितनी है तो बात कितनी करता है?
सत श्री अकाल पाजी। क्या रे, कितना टाइम हुआ मरे?
दो दिन हो गए।
दो दिन फिर भी लेके घूम रहा है बॉडी को। हाँ चला जाओ दे जाओ दे। ए तुम चलो। ए बगा।
क्यों गए थे टेररिस्ट कामा हॉस्पिटल? कहाँ छुपाया था डॉक्टर ने जख्मी आतंकवादी को और अपने साथ किसे ले गए टेररिस्ट? नमस्कार दोस्तों, मैं स्वाति और BOLLYGRAD Studioz के यूट्यूब चैनल पर आप सभी का बहुत स्वागत है। कैसे हैं आप लोग? मुझे यकीन है कि अच्छे होंगे और अच्छा होना भी चाहिए। तो दोस्तों, फिल्म sooryavanshi जो लॉकडाउन के बाद रिलीज हुई थी, ये काफ़ी ज़्यादा सुपर डुपर हिट साबित हुई थी और इस फिल्म में दिखाया गया था उन मुंबई हमलों के बारे में जिसने पूरी मुंबई को दहला कर रख दिया था। इस फिल्म में काफ़ी सारे आतंकवादी बच निकले थे और कुछ तो अपने बिल से बाहर ही नहीं निकल पाए थे। और अब जब sooryavanshi 2 आने वाली है तो उम्मीद है कि उन्हीं आतंकवादियों को पकड़ने की कहानी दिखाई जाने वाली है। तो कैसे रोहित इस फिल्म को और ज़्यादा स्ट्रॉन्ग बना सकते हैं? तो दोस्तों, अगर वो वही सारे सीन रिक्रिएट करे, वही कहानी रिक्रिएट करे, तो चांसेस हैं कि ये फिल्म काफ़ी ज़्यादा सक्सेसफुल हो सकती है। तो क्या था मुंबई का उन 4 दिनों में हाल और कैसे धर्म के एंगल को यूज़ कर कर किया गया पुलिस को गुमराह, ये सब जानेंगे हम इस वीडियो में। तो लास्ट वीडियो में मैंने आपको बताया था कि कैसे सिंघम और वीर एक आतंकवादी के पीछे लगे हुए हैं और उसके हाथ में गोली लग जाती है और जैसे ही उस आतंकवादी के हाथ में गोली लगती है, सिंघम उसे पकड़ लेता है, उसे अरेस्ट कर लेता है और वहाँ पर एक एम्बुलेंस बुलाई जाती है। एम्बुलेंस बुलाई जाती है ताकि उस आतंकवादी को वहाँ से एक हॉस्पिटल ले जाया जा सके, क्योंकि पुलिस के लिए उसका ज़िंदा रहना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है ताकि उसकी और होने वाली गतिविधियों का पता लगाया जा सके। तो पुलिस उसे लेकर कामा हॉस्पिटल की तरफ बढ़ रही है। वहीं दूसरी तरफ कामा हॉस्पिटल में डॉक्टर्स ने एक आतंकवादी का इलाज करने के लिए साफ मना कर दिया है। उन्होंने कहा कि हम एक आतंकवादी का इलाज नहीं कर सकते। ऐसे में रिया sooryavanshi भी वही काम करती है और वो कहती है कि इसका इलाज मैं करूंगी, मेरे लिए ये कोई आतंकवादी या आम इंसान या कोई हिंदू या मुस्लिम नहीं है, बल्कि एक जान है जिसे बचाना ज़रूरी है। ऐसे में बाकी डॉक्टर्स उसका विरोध करते हैं और कहते हैं कि अभी तुम्हारी फैमिली पर कोई आन नहीं आई है, तुम्हारी फैमिली को कोई नुकसान नहीं है, इसलिए तुम ऐसा कह रही हो और तुम चाहती हो कि ज़िंदा बच जाए और ज़िंदा बचने के बाद बाकी अपनी जो आतंकवादी गतिविधियां हैं उन्हें कंटिन्यू करे और, और लोगों को भी मार दे।
और इतने में ही पुलिस उस टेररिस्ट को लेकर हॉस्पिटल में एंटर होते हैं और तभी वहाँ एंट्री होती है वीर और सिंघम की उस टेररिस्ट के साथ। तभी वीर कहता है कि किसी ने सही कहा है कि आधा ज्ञान बहुत ज़्यादा डेंजरस होता है। तब सिंघम वहाँ मौजूद सभी लोगों को बताता है कि इन दोनों का बेटा रेयान ताज होटल में हॉस्टेज बना हुआ है, यानी कि टेररिस्ट ने उसे अपने कब्जे में किया हुआ है, लेकिन इसके बावजूद ये दोनों अपना फ़र्ज़ निभा रहे हैं। ये सुनकर वीर और रिया काफ़ी ज़्यादा इमोशनल हो जाते हैं और रोने भी लगते हैं। तभी वहाँ मौजूद एक व्यक्ति उस टेररिस्ट का लाइव वीडियो बना रहा होता है और उसे अपने चैनल पर पोस्ट कर देता है। ऐसे में टेररिस्ट को खबर मिल जाती है कि उनके दोस्त को कहाँ रखा गया है और जैसे ही सिंघम को ये बात पता चलती है वो फटाफट वो वीडियो हटाकर वो अकाउंट डीएक्टिवेट कराते हैं, पर तब तक काफ़ी देर हो चुकी होती है। अब उस टेररिस्ट का काफिला कामा हॉस्पिटल पर अटैक कर देता है। कामा हॉस्पिटल एक चैरिटेबल हॉस्पिटल है जिसे 1880 में काफ़ी अमीर व्यक्ति ने बनाया था। ये सारे का सारा टेररिस्ट ग्रुप हॉस्पिटल के बाहर आकर पुलिस वैन को अगवा कर लेते हैं और लगातार फायरिंग करते रहते हैं। और इसी फायरिंग में हॉस्पिटल के बाहर एक मुठभेड़ में वहां मौजूद आतंकवादी निरोधक दस्ते के साथ उनकी मुठभेड़ हो जाती है, जिसमें पुलिस चीफ हेमंत करकरे और अमित आप्टे की मौत भी हो जाती है, जिसका जिक्र कुछ महीने पहले आई मुंबई डायरी में भी किया गया था। अस्पताल के अंदर घुसते ही टेररिस्ट ने देखा कि पूरे अस्पताल की लाइट्स को बंद कर दिया गया है और उसके साथ-साथ हर गेट पर ताले भी लगा दिए गए हैं। लेकिन इसके बावजूद वो टेररिस्ट अपनी गन से उन तालों पर कॉन्स्टेंटली फायरिंग करते हैं और तालों को तोड़कर हॉस्पिटल के अंदर घुस जाते हैं। और इस पूरी प्रोसेस में वो रास्ते में दिखाई देने वाले हर एक व्यक्ति को मौत के घाट उतार देते हैं। अब टेररिस्ट हॉस्पिटल पहुंचकर अपने आतंकवादी दोस्त को ढूंढने की कोशिश करते हैं और ढूंढते ढूंढते बेसमेंट तक भी पहुंच जाते हैं, जहां रिया उसका इलाज कर रही होती है। जब उसे किसी के आने की आहट सुनाई देती है तो वो भागकर एक बेड के नीचे छिप जाती है। अब आतंकवादी नीचे आकर अपने टेररिस्ट दोस्त को देखकर काफ़ी खुश हो जाते हैं और उससे पूछते हैं कि ठीक है तू, जिस पर वो बीमार टेररिस्ट हाँ में सर हिला देता है। लेकिन वो जैसे ही उसे उठाने लगते हैं वो उठ नहीं पाता और वो इस पूरी सिचुएशन को उमर अब्दुल्ला को फ़ोन पर नरेट करते हैं। तो उमर अब्दुल्ला कहता है कि उसे इस हालत में अकेले छोड़कर आना ठीक नहीं होगा और जिसके बाद वो टेररिस्ट अपने टेररिस्ट दोस्त को गोली मार देते हैं, जिससे रिया डर जाती है और सिसकने लगती है। अब बाकी टेररिस्ट को पता चल जाता है कि इस कमरे में कोई और भी छिपा हुआ है और वो उसे ढूंढने की कोशिश करते हैं, पर बहुत ढूंढने के बाद भी रिया उनके हाथ नहीं लगती। लेकिन तभी उन्हें एक दुपट्टा दिखाई देता है और उन्हें पता चल जाता है कि रिया इस बेड के नीचे छुपी हुई है और वो उसे पकड़कर ऊपर लाने लगते हैं।
अब वीर और सिम्बा भी टेररिस्ट के पीछे पीछे धीरे धीरे चल रहे हैं और रिया को छुड़ाने के लिए कॉन्स्टेंटली फायरिंग कर रहे हैं। टेररिस्ट भी पीछे मुड़ मुड़ कर वीर और सिम्बा पर फायरिंग कर रहा है, लेकिन इन सब के बावजूद टेररिस्ट रिया को अपने साथ ले जाने में कामयाब हो जाते हैं। अब क्या वो रिया को मार देंगे या रिया को साथ ले जाने के पीछे कोई सीक्रेट कारण है, ये सब आपको जानने को मिलेगा हमारी नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए आपको बस इस वीडियो को लाइक कर देना है, खूब सारे कमेंट्स कर देने हैं और चैनल को सब्सक्राइब कर देना है। मैं आपसे मिलूंगी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखें और सिनेमा देखते रहें। नमस्ते।